हेलो एवरिबर्डी सासे काल नमश्कार फोप सारे ठीक ठाक हूं लॉक डाउन दे विच पढ़ाई कर रहे हूं तुस्पी सारे ने अमबैस्टों अफोप दे विच भी बहुत बद्या सहयों कीता तुस्पीत किता एंदे सुने सुनी वीडियो तुसी सारे ने पाये बहुत हुई देखके कि पंजाब दे विर्से दी गाल होई, पंजाब दे इतहास दी गाल होई, पंजाब दे बच्चेया ने अपने हुनर नो साड़े सामने रखिया, अपने बच्चेया ने अपने अपने एक लख 6,000 वीडियोज बनाके अपलोड कीते पेरेंट्स ने पार्टिस्पेट कीता टीचर्स ने पार्टिस्पेट कीता सारे लोग एस करोना दी महामारी दे विच अपने बच्चेयां दे नाल इस गाल चे इन्वाल्व होगे बड़ी खुशी होई एने सोने सोने वीडियोज देखके और मैंनू पता है आज अपां खोर किसे गल वास्ते कठे होएं तुस्थोनू सारे आनू कल मैं फेस्बुक लाई वास्ते सनिहा देता तुसी सारे आज एन्नी वड़ी गिंती विच जुड़े हो तुसी एन्ने वड़ी गिंती विच सवाल पेजे हैं थोड़ा बहुत बहुत अनुवाद कर दें स्वागत कर दें कोशिश करांगा मैं थोड़े सारे सवाल आन्दे जवाब आज दे सकां आन्ड़ वाले समयच अपने इमेल दे रहीं दे सकां जिनने की आज दे सकांगा अज भी देवांगा और मेरे मांदे विच आज दो तिन गलना थोड़ना सांच करनी है ओपनिंग रिमार्क्स में अंग्रेजी विच भी गल करांगा थे पंजाब बीच भी गल करांगा और इस तो लावा फिर मैं थोड़े सारे अंदे सवाल लवांगा थे और सवाल लेंड तो बाद जेड़े कोई गलना रह जानगी हैं अपा फिर उन्हों बाच करांगे और थो लोकडाउन दे विच आपा सारे ने अपने करांविच रखे अपने माता पिता दी सेवा कीती और अधा ख्याल कीता इस सारी गलना कीती हैं मान्योक मुक मंत्री पंजाब कैप्टन अमरेंदर सिंग जी दी जो हदायत सी सरकार दी हदायत सी उन्हों तुसी सारे ने मन्नें ताहीं आपां हले ताक करोना दी महामारी नो रोक सके हैं और हले मुक्या नहीं आपानू हले होर भी इस दे उपर इसे तरीके नाल अपने आपनू बलके होर केरफुल लेके रहके सानू अपने आपनू कांड़क्ट करना पहुगा तांकि असी इस करोना दी महामारी दे लकनों पूरे तरीके ना तोड सकी और मेनू पूरा विश्वास है कि अपां पंजाब दे लोग हमेशा स्टाल वर्ड सुनने हैं हर लड़ाई दे विच वड़ा योगदान भी पौनने हैं और अपां हर लड़ाई दे जितके वापस होन है ते इस बार भी जिस तरह सारे पंजाब ने उन तक साथ देता है सरकार दा उसे तरीके ना तुसी साथ देओगे तांकि अपां इस करोना दी महामारी चोंग बार निकट सकी है इस तो इलावा दूजी गाल जड़ी आपां आज करन जा रहे हैं वो सिख्या वे पाग नाल जड़ी गाल है थोनु सारे नो पता है कि जदो एक करोना महामारी दी गाल आई ते लौकडाउन देश दे बेच आया सिख्या वे पाग ने तई मार्च नो ओर्डर कड़े आ और ओदे विच इको गाल कही सी कि आसी बच्चेयां दे प्राइवेट स्कूलां दी फीस नो डै जबूर कर दोगी दुझे पास से बच्चानी पड़ाई भी इंपॉर्टेंट है बच्चाना हर साल भी इंपॉर्टेंट हुंद है इस करके पिछले तिन चार दिन पहला सी एक होर ओर्डर कर डिया जिच असी टूशन फीस जेड़े की स्कूल प्राइबेट स्कूल क्लासेज दे तहत टूशन फीस चार्ज कर साथे जो दो असी टूशन फीस कहने है ओदा मतलब होंदा है कि ना था कोई ट्रांस्पोर्टेशन चार्जिस होंगी ना कोई अडमिशन चार्जिस होंगे ना कोई बच्च्या नो युनिफॉर्म अपने स्कूल दी टक शॉप त स्कूल दी दुपान तो लेन वास्ते मजबूर करूगा और असी पहला वी कड़े है एही है कि तुसी अपनी वेबसाइट दे ऊपर बच्च्या नियां ड्रेसेज वास्ते कोड पाऊंगे और तुसी बच्च्या नो जडियां किताबां दी लोड है और किताबां जडियां उन्हों तुसी आउनलाइन अपने को शो करोंगे तांकि बच्चे जित्वों सस्तियां मिल दी हैं उत्वों कताबां बाए कर सकन और इस तो इस दे नाल नाल असी अपने टीचर्ज वास्ते और खास्त और ते नॉन टीचिंग स्टाफ वास्ते भी सरकार ने हधायत किती है कि ना तो उन्हों बाहर कर्ड़े जाओगा और नहीं उन्हों थी सैल्लीज टे विच कोई कट किता जाओगा और हाइब डिरेक्शन भी डिल्ली लिया धट जिन्हों और फीस डेक्ष नो लेकर अपनी डिरेक्षन देती तो सार्यां गल्ला नूं तै आंच रक दे हुए सरक तिन मीना बाद दे दो क्योंकि सानु सब नूँ पता है कि जड़े प्राइवेट स्कूल्स दे ओनर्स हैं या मैनेजमेंट्स हैं उना दा अपना एक निजी रिष्टा बच्चे नाल भी हुंदा है और उना एक निजी रिष्टा पेरेंट्स दे उना यहां फैमिलीज दे ना मेरा इमेल आइडिया मेरा मुबाइल नंबर डाइवर्ज ना करी हो क्योंकि कोई भी पेरेंट या कोई भी बच्चा अपनी स्कूल दी मैनेजमेंट्स दे मुरे अपने अपने अपनों एक्स्पोज नहीं करना चाहूंदा और असी भी हलेता के इस गाल नूं टाक्के रख हैं और साड़े लोगानों साड़े बच्चे आनों साड़े पंजाब दी जनतानों जेड़े प्राइवेट स्कूलां विच पढ़ दे हैं बच्चे उन्हादे पेरेंट्स नूं इस क्रोना दी महामारी नूं देख दे हुए कि उन्हावनों ए रलीव देना चाहीद है तो जरूर देनगे और मैंनों पूरा विश्वास है कि ए सारे लोग आपा मिल के इस लाई दे विच काम्याभी हासल करांगे और सारे लोग सरकार्दी हदायत नूं मननगे और मैं इकल हमेशा पहला भी कही है और पहला भी सक्त असी ओर्डर कड़े हैं कि हून भी मैं कहना चौ करांगा असी जिला पंदर दे उपर नोडल ऑफेसर भी लगाएं उन्हादे इमेल आइडी इस थे उन्हादे टेलफोन नंबर्स भी इसी पब्ली डोमें दे विच लेके जावांगे और इस दे नाल नाल उन्हादी सारे लिस्ट भी मैं शेर करांगा और मेरा अपना इमेल इस्था अवार्णाग अर्ष नहांगे इसे खुट लाएंगे इस्था ऌड़ जन्हादी जैंप करुट लिज इस मतने पूट अवीड बाटे दोवेड प्रूश एम्रेअध इस अवार्ड़ अलड़ अब्स नहांगे इस जिए इसले कर अप्जाब अट्या गईश्ट ग whether it is wearing of masks is concerned, whether cleaning of hands is concerned, whether social distancing is concerned, whether till the time lockdown is there, you are going to refrain yourself from moving out, you are going to keep yourself home. And I am very happy that all of you participated in the Ambassadors of Hope program in which you all came forward, parents got involved, teachers got involved, the potential of younger children, potential of youngsters came out in the open. We were able to assess the potential and many other states are also looking at such programs now so that they are able to determine the potential of their younger people in their respective districts and we are able to, you know, make a pool of such youngsters who will be future of our state. So I am very happy that you people have been able to participate and in a span of eight days, 1,05,000 videos were uploaded. It is not about people participating. If I have to say that 1,05,000 people participated, I don't want to say that, but it is most important is 1,05,000 videos were uploaded as a part of the Ambassadors of Hope program. So I am very happy and thankful because I am able to become a bridge between the talent and the state. I am able to identify or determine the children who have potential in them. Second part, as I told you that we are going to talk about the fee structure, the situation which has, you know, arrived because of the pandemic situation here, that the state government came out with the order on 23rd March in which the state government only deferred the fee structure because we never knew that the lockdown is going to continue for two months. That point of time initially the lockdown was for 21 days and we told that no private school is going to charge fees. But slowly, slowly, we realized that the importance of education, we realized that during this pandemic situation also, there is a lot of, there is need for starting for online education. And now the state government has come out with an order to say that if you are imparting online education, you can charge only tuition fees. And when I say tuition fees, it means no transportation charges, no admission charges, no uniform charges, no mandatory selling of books or buying of books only from the school tuck shops. Parents will have an option to buy either books or uniform from anywhere. And the schools are supposed to display the color coding on their website and also the books required for the child on their website. The child and the parents will have an option to openly go and buy from wherever they feel like. So this is one option, this is one order which we came out with. And the second part I would like to share was that no teacher's salary will be cut and no teacher will be laid off, whether it's concerning the teaching staff or the non-teaching staff. And I am quite confident that the private school owners, as they also know that we have kept the high court, the double bench Delhi high court order in mind while allowing them to charge the tuition fees to only those schools, those who are imparting online education. So I am quite confident that the private schools are, because they themselves have a very good and a solid connect amongst themselves. Like the school managements have a connect with the parents and the students. And so as they have the connect with the teachers and the non-teaching staff. So I would not like to infringe much between the relationship the three enjoys. And I would leave it to the school managements to, you know, maintain that relationship, make it more solid during keeping in view the COVID-19 situation. And as we all have contributed in our own ways, in order to, you know, find out a solution to the, in order to, you know, contribute into this, in this situation. So I'm quite confident that everybody is going to behave and everybody is going to go by the government's order and nobody is going to flout it. I must tell that anybody who is flouting in the government's order, I'm going to take your questions also. I have got many questions since yesterday. I'm going to take a few questions on my own also, which, which I have already got many people have asked those questions and remaining questions, which you are online asking me now. I have a team here with me, who's going to pen down all these questions and give it to me. And I will answer those questions and answer them. I want everyone to ask, I want you to join everyone today. I will try to answer all the questions and answer them. And I want everyone to ask, what's the first thing about this? I want to ask our government's order to answer them. You know, where you're going to find a problem, who is also going to reply to the Nodal Office. He will have a complaint of my email ID. दे उपर तुसी CC भी कर सकते हो सिधा भी पेश सकते हो और जेड़े-जेड़े साथे DOs हैं वो थोड़ियां complaints नो answer करेंगे और मैं इस सारी यां गलना बार बार दुबारा repeat करके कह रहे हैं कि जेड़े-जेड़े स्कूल रिपीटिडली गर्मेंट दे और नो फ्लाउट कर रहे हैं उना दे उपर स्ट्रिक्ट आक्शन भी होगा और मेंनों पूरा विश्वास है कि जिस तरह पंजाब ने हमेशा कठे होके अग्गे जान दी गल कीती है उस तरह इस करोना दी महामारी जो पूरे विश्वद चल रही है उस विच भी अपा सारे कठे होके इस चो निकलन दी कोशिश करांगे सो मैं होन ज्यादा कुछ ना कहनदा होया हूं मैं थोड़े सवाल नू लवांगा कुछ पंद्रावी सवाल मेरे को थोड़े और जड़े बहुत सारे लोगाने फ्रिक्वेंटली आस्क्वेस सवाल पुछे सी और मैं थावन उन सारे कहना हूं है कि पहला सवाल मलेर कोटले लडका है नोज कमार और मनोज कमार वर कहीं लोगाने मैंनों जह वाला सवाल पुछे पी जड़े लोग वॉट्सैप पधाई करादन दिया वाट्सैप दे उपर अपना कोई से होंग पे इस या कोई बंदा जून क्लासिजे नहीं क्लासिज ला रहे है को यह सारीत चिजानों असी आन्लाने सके जड़े के ? कििसी दो नंपर दना पता नीशीगा की तो मेरे शुरु करना पहसा हाद है सारे पास सब कुछ बंद चल रहे है ते पैंडेमिक सिचुवेशन है ते ओस रिसोर्सिज जड़े बंदे को जहें रिसोर्सिज हैं हर स्कूल अपने बच्चानों सही तरांदी सिख्या प्रवाइड कर सके जहें रिसोर्सिज अवेलेबल हैं ओस तरीके देनाल ऑनलाइन क्ला से चला रहे हैं और मैं इस गाल देनाल वादा कर दें सिचुवेशन इंप्रूब हो जान दो आसी इस गालनों भी मॉनिटर करांगे देख दे होए तांकि आसी अडवाइजरी भी शू करांगे देविच्च कि सारे लोग चंगे त्रीकिना ऑनलाइन क्लासे देन अपने अपनी समर विकेशन्स नो यूज करके अपना स्लेबस पूरा कर दे स्कूल अपने ऑनलाइन क्लासेज नो डिफरेंट फॉर्मेट्स दे विच वो जिस्तरा मेरी बेटी है ओधी ऑनलाइन क्लास वेरे शुरू हो जान दी आठ बजे दो बज़े तक अपनी ऑनलाइन क्लास क अपने चार-पंच कंटे आपने स्कूल ला वोग कर दी नी यह तरो डेली दे स्कूल पढ़ दी है तो जदो स्कूल जान दी सी उस वे ले दैना नहीं उन्हों वेर करना पेंदा सी पर लेकिन जदो तो आंलाइन क्लासेज चल रही हैं उन्हों एन्ना ज़्यादा समाव अपा किसे भी फॉर्म्च कर सकीए ताकि साड़े बच्चे दी प्राइदा नुकसान ना होए अल्टीमेट साड़ा मोटे वेर जैसी बहाना लबड़नों वैसी कोई भी लबसा दे पर मैं समझना कि इस करोना दी महामारी बारे किसनों ना पहलना पता सी आज यह किसे निया जालों कीती है ताँ जेड़े जेड़े रिसोर्सी अनों को अवेलेबल कीती है पर मैं यहीं ख़लता वादा कर दें कि आसी इस क्रालों ओनेटर भी कर रहें कि कि एड़ा स्कूल किस तरह नहीं एा आन्लाइन खला रहे है यह पड़ा रहे है तो यह वक्त वक्त आके जाना करते हैं या अपने पेहन पर आधि और यूज़ कर साथ है और इस सवाल भी बहुत सारे पेरेंट्स ने मेरे को लों कुछ जाने मेरे को रेज कीता सी मैं कहना चौना की पंजाब सरकार ने इस order नो पहला ही public domain दे विचे बड़ी देर पहला तो लेके आंदा है ते इस बार असी 6 अपरेल या 7 अपरेल या कसी दुबारा order कड़िया सी जिसे इस काल नो दुबारा लोगो और साधे स्वाटर दे उपर लगया होंदा या साधे कोट दे उपर लगया होंदा कि पहला एक बिल्ला आवांदासी दासर पर लोहेदा इसी स्फूल नो पहला हैं हजायत कीती है कि पेरेंट्स को ल दे बच्चे को ले option है कि तुसी कोई वी किताबां दी गाल या वर वर्दियां खरीद सकते हैं बच्चे किसी भी दिकान तो अपने खताबां खरीद सकते हैं और जेड़े स्कूल ने अपने लोगों नो मेंडिटरी करना है वो अपने लोगों नो अपने बिल्ले दे रूप पेच अपना सेल कर साथें टक शॉप तों तांकि किसे भी पेरेंट विच उन्हाने ऑनलाइन क्लासेज नहीं शुरू किती हैं ते ओप्रैल दी फीस मंग रहे हैं और ये गाल में को ले कले हर्दीब जी नहीं लिखी एवी गाल में को ले बड़े लोगा ने लिखी है इकता मैं कहना चौन है कि जेड़े जेड़े स्कूल जात्तों थानों ऑन जो लोग आनलाइन क्लासेज दे रहे हैं जदो तो दे रहे हैं ते ऊसली सिरफ ट्यूशन विज़ चार्ज कर साथ एंगा नहीं है कि उन्हां ने आंलाइन क्लासिस दे नाम दे उपर होगोई फीस लैंड दी गल करनी है क्योंकि जे आज आज आसी सारे मिलुके इस गाल दे उपर कायम होके गल करांगे ताहिए इस गाल नो दे विचो निकल सकाने इस तो लावा सवाल है कि रिंसी रहाने पटे आले तो जिस तरह न नेकिया इस तरह बहुत लोगा नेकिया कि स्कूल ने दोदो मीने दी फीस अडवास्ट लेली से अच्छा हुन जे किसे ने करोणा माहा नारी तो पहला किसे ने जन्रीज फीस देती होई एक म्यूचली पेरेंट्स ते टीचर प अपने स्कूल्स ना गाल करन क्योंकि इस पता है कि बाकी इलाक्य विच की ऑडर आया हुए और जे इनुन लागदा है कि स्कूल्स ना दी गल नहीं सुना नों त्यार हैगा तब मैं इनुन कहना चाहिए कि अपने डियो दे लेवल ते अपने ऑनलाइन कंप्रेंट करन अपने दे नंबर जिना दे इमेल आइडी मैं फेस्बुक लाइव खतम हूं तो बाद अपने पॉब्लिक डूमें दे उपर पामांगा और मेरी कोशिश है जो कोई नंबर ना चालदा हो या तो लगया वैसे ऐसी गल नहीं होनी चाहिए पर मैं तो नहीं वादा करने ना चालदा ह पर भी तुसी अपनी कंप्लेंड रिजिस्टर करा सा दियों इस तो लावा एक हुन जलंदर तो अनूप गौतम जी ने का मैंनु सवाल लिखे और लिखे असी कि गवर्मेंट शूट थिंक आबाउट प्राइवेट स्कूल ऑल्सो कि प्राइवेट स्कूल आने वी ट्रांस एक हाल कहना चालना है एक क्रोना दी महामारी प्रमात्मा करे जल्दी खतम होगी और अपा सारे भी अपने करे बैठके सब तो पहला ना अनतो बाद स्वेरे उठके एही अर्दास कर दें आपा सारे स्वेरे कि प्रमात्मा करे सानु इस क्रोना दी महामारी तो बाहर कड़ो और उमीद है कि यह जल्दी निकड़ भी जाओगी और थोने सारे ने देखे है सरकार ने भी हौली हौली फैसले करके करोना दी महामारी ते तहत भी अपने अपनों इस लोकडाउनों खोलन वास्ते भी फेज़े विच आपा सारे ने फैसला किता है और मैं जरूर कोशिश कर है कि जल्दी एक प्रमात्मा देखे अरदास कर आपा सारे करने के जल्दी खुले पर मैं नाल देना थान हुए सारा नों यह भी कहना चौन है कि अगर बाइचा से ज्यादा लंबा चले गया उस वाद आपा इस से उपर भी कोई रहा कोई कोई कंसिडरेट व्यू लवांग कि बहुत सारे लोगां ने पंजाब भी बेनू गाल कही है तो इस काल के वी विल टेक अ कंसिडरेट व्यू अगर लॉग्डाउन हो ज्यादा लंबा हो जाना है तांकि सानु पता है कि जड़े लोगांने बसां पाईयां हुई है उन्हाने किष्टा भी पर नहीं है उन्हा के पास यह उन्हानों कि अपने बसां दे ड्राइवर दे कंड़क्टर दे तन खाहां में इस तो अलावा मुहालितों साधे को एक कंप्लेंट आये एक किसी रजनी बेदी ने लिखी है जीदेच उन्हाने लिखिया कि स्कूल सेंडिंग मैसेजिज और फी हाइक कि इवन फी जाने लेखा टू आई है ट्यूशन फीस आपा देनी है ट्यूशन फीस तो लावा ज्यड़े लोग एवी असी ओडर छिलिखिया कि पिछले साल जो सोडे को ले थी इस लिप पांदी सी और जिन्हीं ट्यूशन फीस लिखिए आतो तुसी देख सकतें कहीं सादु मैंनों य अगला सवाल आया है कौने का चुहान जिलंदर तो जिनना मैं नोट कीता सिया कि सानु सेलरीज नहीं मिल रही है कि असी चाहे 100% अपना स्कूल हो दिनने हैं ते असी अपने 100% दें तो इलावा चाहे जूम आप दे तुरू दे रहे हैं ते चाहे आसी रिकॉर्डड लेक्चर दे तुरू दे रहे हैं ते पर सानु सेलरीज पूर्य नहीं देते जा रही हैं देखो एक क्लियर इंस्ट्रक्शन हैं गम्मेंट दियां उसी कुछ लोगा ने मेनू भी लिखे मेरे कुल भी कुछ इमेल्स आई हैं और मैं सारे अंदिया कोशिश कीती हैं कि सारी इमेल्स द कोई प्राइवेत स्कूल किसे भी टीचर दूर्फ नहीं करूगा सब्सक्राव लोग भी क्रोना दी महामारी देवेले उन्हें तकलीफ जाहें आपा सारे लोग है जिस तरह तुसी एक लिखी है कि तुसी एक लग यह कि अपना साथी सेलरी देते जारी हैं सब्सक्राइब क्लियर इंस्ट्रक्शन्स एं जट सेलरी बीपेट टू आउल टीचिंग स्टाफ नौन टीचिंग स्टाफ बाइद प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट्स जाता कासी गला मिलके नहीं करांगे ताता कासी इस दा हाल नहीं कर सकाने फट्यकड साब तो एक साथी हैं अम लोग तो विक्की गिल जी उन्हा ने भी लिखिया कि साड़े बिजनसेज भी बांद है तो स्कूल दो मीने दी फीस मंग रहे हैं अपरेल ते मैइ दी ते साड़े वास्ते अफोर्डेबल नहीं है मैं पहला नहीं किया है कि जदो तो सर्विसेज प्रवाइड हो रही है जदो तो सानू ऑनलाइन एजुकेशन प्रवाइड साड़े बच्चा नो स्कूल ने करने चार्जेस जड़े बंदे जड़े स्कूल दे मैनेजमेंट से लोग ओनलाइन फीस पे कर रहे हैं ओनलाइन पढा रहे हैं ओपनी ओनलाइन फीस ले सकने हैं और मैंनों पूरा विश्वास है कि एक आनवाले दिरज फिर कंप्लाई होगी ताकि कोई भी साथी कोई भी बच्च कोशिश ही है मेरी कोशिश ही है कि अपना आपा सारे मिलके इरानों आंसर करांगे कुछ साथी ने लिखे नीरजगर गये साड़े मेरे जिलेतों है संदूर्तों तूरीतों इना ने एक लिखी है कि कहीं स्कूल आने अपनी यां बारा इंस्टॉल्मेंट्स दे विच्च स्कूल नहीं खुल दे जिनिदे साड़े स्कूल बंद है और लॉक्टाउन पीड़ मनने जाओगा और जो दो स्कूल खुल जानगे और रिमेनिंग पीड़े विच तुसी अपने अपने रैशनल दे सावना तुसी अपनी एडिमिशन फीस नू चार्ज कर सा जो तो सावना जिनी एडिमिशन फीस बंदी है उनी ही एडिमिशन फीस पे करन दी जरूरत है क्योंकि अगरवाइस था बड़ा डिफिकल्ट गाल हो जूगी आपका नौ मीन नादे विची बार्रा मीन फीस नूं करता तो फिर दागो रिलीफ ही ना मिलिया तो इस करके क्लीर इंस दी चीए कि सब्जेक्स अर्ट वाणलाइन काशी तू सम्झेक्स पर आए जानदे के टिवरी टूशन फीस पूरी फीस पूरी यटी जान दी देख वर जटे तर्दक ट्यूशन फीस ती कहला अगो स्कूल ने ते टीचर ने ते मैनेजमेंट ने आपने बच्चा दा पूर पूरा करने माहमारी करके स्कूल बांद हो जाने और स्कूल बांद हो गए पहली तो लेके दसमी घ्यार मी तक पढ़ रहे हैं उना दी तक कोई क्यारियर क्लासिज नहीं है पर लेकिन जी अपपा उन्हानों उन्हादे हर साल दा कोर्स पूरा करानवास थे कोई कमी छड़दांगे तो जो तो अपने प्रफेश्चनल कोर्स जानवास थे उन्हादे माक्स दी लोड इस तो लावा एक सवाल फतेगर साब तो दुबारा बैंस साब है कोई दविंदर बैंस जी ओना ने लिखिया है उदेच भी होना ने ड्राइवर थे कंड़क्टर्स दी सेलरी वास्ते गाल कीती है कि सानू इंशोरंस देनी पहन दी है और सानू आपना नाल दिला टेक्स प कहना चौन है कि करोना किसनों नहीं पता सी आ जूगा तो आज पहले दो तिर मीने सेस कर लिए यह उपर एक सरकार दे कोल रखांगे आसी ओ लोगानों भी कोई ज्यादा तांग नहीं करना जाने पर मैंनू पता है कि हर प्राइवेट स्कूल दा अपने मैनेजमेंट देना अलिक वह भी अपने चंगे ड्राइवर नूँ थे चंगे कंड़क्टर नूँ चड़ना नीचाहूंदा हर साथी नूँ अपने बंद्यां दी लोड है और दुझे पासे मैं भी अंडर्स्टैंड करना कि जड़ा कोई प्राइवेट ट्रांस्पोर्टर है और वह अपनी प सरकार ने पदर देके कंसिडर्ड व्यू वास्ते रखांगे जहें कोई ज्यादा लंबा चाहिज जानता है थानु सारण में भी पता है कि दो तिन सालना बाद बहुत चंगे बजट पंजाब सरकार ने पेश कीता सी और इस बार बहुत सोना बजट फिनांस डिपार्टमें आफ में साठति सरकार ने पेश कीता सी और पंजाब दे लोगांते हित्वаты किता सी तो लुकिंग देट लुकिंग बाश्य को करते हैं । इसमेला कि fajnone ये जास पीसिला कि लिएग देंहों के आनने तो उन्हाइन के ए स्कूल का दुख पाइब भी संगूर उस तो दो दिन पहला नहीं संगूर से बहुत सारे बच्चे एंगल स्कूल कद खुलूगा प्रोग्राम यह बड़ा इक पासु बड़ा डेंजरस भी है क्योंकि पहली गलता है यह पिरामिड दा लास्ट फेक्टर दे उपर आंगा ते ना असी बच्चेयां दी सेफ्टी ते सेक्यूरिटी नूँ प्राइम रख रहे हैं ते उस दे उपर आसी कोई कॉंप्रमाइज न प्रमोट कीता है तांकि अपनी प्राइदे विच भी पिछना रहें ते ओ आपने बच्चे अपनी अगली क्लास प्राइब शुरू कर सकना क्यों सोशल डिस्टेंसिंग भी मेंटेन होए क्योंकि बच्चेयां नूँ कंट्रोल करना बड़ा उख्षा हों जब बच्चे स्क क्यासी सारे बंदे बाइब बजनी मांदे विच जाल दा कि अपना खेली एपनी क्लास प्रेंड जान एंजोई करीये तो सारी गल्राण ओट्रों देखते होए और बच्चानी सेक्टी सेक्वरूटी डेखते होए यह क्रोणा दी पैंडेमिक दी सिच्वेशन विच दे वि सवाल मेरे कुल आया है कि बुक्स वास्ते बिपन शर्मा जी है कोई जिलंदर तो नहीं कि जड़ियां नवे सेशन दियां बुक्स हैं वह पांचे हजार पर कॉस्ट कर दियां कि पैंडेमिक महौल दिविच बड़ी इर्रेलेवेंट जी गाल है बिल्कुल ठीक है मैं तो पहल पहला तो भी आया है जी चैसी कि कोई स्कूल किसे पेरेंट्स नूँ फोर्स नी करसा दा की घड़ियां किता जी है सारे स्कूल लादियां वेबसाइट दे उपर हर क्लास दियां किता गया और उना दे रही ही तुसी अपना बच्च्छा ने आपने बुक्स नूँ बाए कर करने चाहे और प्राइवेट स्कूल दुकान दो जाकर बाय करो चाहे बजार चोबायकरो चाहे श्कूल थी टक्षब चोब जित्व सस्तिय वह जी उट्थों ले ले और जे फिर दिक्कत आवे सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब तरो मेरे इमेल आईडि दे उपर तुसी अपनी गाल पे इसा देओ इस तुलावा एक सुमीता शर्मा जीदा सवाल आया है जीदे चुलने क्या है कि साथे स्कूल देव पिछले साल जासी बच्चे पड़ारे सी नवी अडिमीशन असी दित्ती लित्ती नहीं हले स्कूल आले पहला अडिमीशन फीस मंग दें ते उस तो बाद उसाथ मों अडिमीशन देंगी जे कोई तो एह जी गल है गी है तो उसी बनों इमेल लिख दो मैं चेक कर रहा है कि केड़ा स्कूल है मेरा इमेल आईडी विजे इंदर सिंगलाइड जीमेल डाट कॉम हैगा तां इस तो लावा गुर्दासपुर तो सवाल आया कुदीप पुरेवाल जी दा और एवाला सवाल बहुत सारे पेरेंट्स ने बच्चे एकडेमिक्स देविच बड़े नंबर स्कूर कर दें उन्हाने बड़े पेरेंट्स ने कीता है कि किये क्रोना दी महामारी करके कोई कि अगर तिन महीने स्कूल बांद रहेंदे हैं यह पारस सरकार भी सजैशन देती है मिनिस्ट्री ओफ एचार्डी नो क्यूंकि अगर आसी जड़े बच्चे आज बार्वी देविच गये हैं तो पूरे साल दे कोर्स नो रड्यूस नहीं करांगे ताथ तक उना दाथ उना सरकार कारओं स्तूर के तुसी नो अपना एक कटाशा दिया तांकि एक स्वाल है most संदूजी ने ख है कि जड़े सारवे बच्चे अन लौकडाउं से भली खत्म विचू ऊजह करें कि जिनना पीरड रिमेनिंग पीरड होगा आज असी स्कूलानों ऑनलाइन क्लासिस जेड़े स्कूल दे रहे हैं उन्होंनों असी ट्यूशन फीस देन वास्ते लेन वास्ते असी अलाओ कि जे तिन महीने लॉड़ों चाल जाना है फिर जेड़े भी तुसी फसिलिटीज वास्ते तां तुसी 9 मिहने वास्ते बच्चान दी ट्रास्पॉटइशन फीस पर दैता है रहा हजार सी नौ मि्हे नवड़ा बच्चा स्कूल जाने हे मंटे नौ ugs-धिसए लॉत अपनेया diz भी नॊ-प्रूशन परके देस जुआएओ और बिनों पुरा कि आ rhोस क्रों पूरा सपोर्ट करेंगे क्योंकि आसी अपने बच्चानों अगर सब्सक्राइब रिलीफ देता है और रिलीफ ताहीं ग्राउंड लेवल यह उपर प्रॉपरली एक्जेक्यूट होगा जैस आसी इस कालों इस तरीके दान इंप्लिमेट करा ले इस तो अलावा बठेंडे तो जगफ्रीट सेंग है उन्हाने लिखे है कि जदो स्कूल दे बच्चे कोई स्कूल दा इंफ्रसक्षर यूज नहीं कर रहे ते सिरफ ओनली ऑन्लेन क्लासिज मिल रही है कि एडुकेशन डिपार्टमेंट कोई ट्यूशन फीस फिक्स क्यों नहीं कर दंदा लॉग्डाउन कर दी तांकि स्कूल ज्यादा चार ना कर सकते एक अपने पंजाब कर दिए कहीं जगा दे ऊपर अडर्ट रहां दे त्रीकेनाल फीस किती जांदी है और सानु पिछले साल दी पेस लिप तो पता हुंदा है कि ट्यूशन फीस किन नहीं सी क्योंकि पहला जो तो पिछले साल असी और इवी गल मैं बिल्कुल पब्लिक डूमें दे विच क्लेरली कहना चाहना है पिछले साल दी फीस ते एस साल दी फीस दे विचेड़ी एन्हांसमेंट क्लॉस होंदी सी असी सरकारवलों एवी ओर्डर कीता है कि इस बार कोई भी एड्हांसमेंट चार्ज नहीं करू कॉंपोनेंट्स हैं और सिर्फ टूशन फीस दा कॉंपोनेंट्स देना है और सिर्फ स्कूल ऑनलाइन क्लासिज पड़ा रहे हैं इस तोलावा साड़े किसी ने मैंनों लिख्या है फिरोजपूर तो राजन जी ने और किसाड़ा अगर इंटरनेट दा पैक खतम हो जुगा तब फिर आसी की कर साथे हैं देखो मैं मैंनों भी पता है कि करोना दी महामारी करके आसी भी सरकारी स्कूल लांच बहुत बहुत तरीक्यां देना असी वेब पोर्टल दे राहीं चालो किती है चाहिए असी बहुत प्लैटफोर्म से उपर ऊंलाइन चालो कीती है और हर बंदे ने अपनी कोशिश कीति है कि आसी चालो करके रखिए और असी साधी कोशिश कर रहे हैं कि असी अपना लोगानों बर्डन भी ना करी और जिते तक इंटरनेट पैक दी तुसी काल की थी मैं थोड़ा एक्जैक्ट वर्ड सुनना चांद देखना चांदा सी एसी क्योंकि इंटरनेट दी गाल है उन्हों पंजाब सरकार फ्री नहीं सब्सक्राइब कर देखना चांदा थे एक सेंट्रल गर्मेंट ही इस दे उपर गाइडलान बनाओं दिये पारस सरकार देक बीबीनल डेपार्टमेंट है असी और भी मेरी रविशंकर प्रशाजी नाल वीडियो कांफ्रेंसिंग सेगी देखी कि गर्मेंट आफ इंडिया दे रही जड़े सब तो ज्यादा ग्रीब प्रवार रहा है उन्हां असी डाटा पैक्स वास्ते कोई ना कोई प्रभीजन बना के देए तो बिना असी अपने एजुकेशन नों ग्राउंड लेवल ते नहीं पचा सका है असी या प्राइवेट स्कूल जिन्ने मर्जी मेकैन मेकैनिजम असी ओनलें बना लग्ये फिर फीर भी बहुत सारे ऐ किने स्मार्टफोण कि प्रॉब्लम आपने डी प्रॉबलम में कि एंट नियुकेशन सब्सक्टा अगर आ सब्चेंनावे चाई औटी डा मेकैनिजम होगा इस तो बाद एक सवाल मेरे मेरे को ले पे जिया मिनाक्षी शर्मा जी ने जी चुर्ण ने लिखिया है कि यहां पांज लाख फैमिलीज है वह आल्मोस्ट प्राइवेट स्कूल्स दे उपर डिपेंडेंट है यह बिल्कुल ठीक है उन्हें क्या है यह क्योंकि मैं जाल गल जुरू कहना चोना है कि आज एक जड़ी situation है साड़े को ले एक बढ़ी अनपरेट्टेट सीचूइशन है अनवांटेट सीचूइशन है साध्य साथे साथ दे सामने आगई और मैं यह समझ दाय है कि आसी सारे सिचूइशन नों देखते हुए अपने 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 सीमित अदारियां मेंच रहके ही सानों काम करना पह रहे है तो इस करके एस सिचुएशन साथे सामने आगी अलामिंग सिचुएशन अगला सवाल मेरे को अशिश गुपता रहे है जिद अच लिखिया है कि गुब्मेंट शुट रिलीज डाटा ओफ आक्शन टेकन अगेंस्ट स्कूल येस हंट परसेंट वी डेफिनेटली डू तुसी अगर अपना इमेल आईडी अपने शेर कर दोंगे तब मैं थानू सारे पंजाब दाटा पर इदूंगा और असी खास्त ओरते जेड़े लोगाने पहला स्कूल ने फ्लाउट कीता सी गा उना वसी केर्फूल ने जवाब देता किसीने क्या मिनों नोटिस नियु मेले आसी किसीने जिना पहला फीस मंगली सी गी जो तों फीस डफर सी गी ते जेड तू आशिश पर स्रेवर रेजिंग प्रेड़ प्रेड वेस्टेन तू अप्रचुनिटी फैदा दिन दि यह कि मैं सारे लोगानुए कह सकां मैं इक बड़ी सक्तित्यां के रहे हैं सरकार ने हर करांदी कोशिश की ती है पैंडेमिक सिच्वेशन विट सबनु सब्सक्राइब और मैं एक अल ताहां थानुँ कह रहे हैं कि जड़ा एक्शन असी जड़े स्कूल रिपीटिदी फ्लाउट कर रहे हैं और मैं पिछले दो तिन दिना चाहिए सारे थोड़े इमेल जड़े स्कूल दे कोई फ्लाउट कर रहे से तुसी इमेल लिखी है मैं थौनवी रिप्लाई लिखे होगा थोड़े तो इलावा अपने डिपार्टमेंट नो स्कूल दे नाल गाल कर थू नोडल ऑफिससें थू डियोज गाल करन वास्ते आपने हो रेक्टिफाई करन वास्ते है और जेड़े स्कूल ऑनलाइन एजुकेशन दे रहे हैं तो असी ऑनलाइन एजुकेशन दे वास्ते थूशन फीस लेना लाओ कीते हैं तो इस माइज रिस्पॉंसिबिलिटी तो लुक अट फ्रम परस्पेक्टिब ऑलसो इस तो बाद सवाल आया है खुशी अरोडा जीदा जीच उनने कुछ है कि टीचर आर नेशन बिल्डर्स टेकर देम येस मैं था हमेशा आय सेलूट भाई टीचर पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर देवेच साथे स्कूल आच पनाना तीचर देयर बैकबोन आफ आर टीचिंग देपार्में मैं आपने पेरेंट्स तो बाद आपने तो मैं इस करके एक कहना चौन है कि सारे पहला मैं ओपनिंग रिमार्क से विच भी एक हल कही है कि जड़े साथे बच बच्ची है जड़े स्कूल आच पर आउं जांदी है वह नहीं करा देविच्च कोई जरूरत है प्रवार्मूं पैसे यां दी ताहां हो बच्चियां प कोई भी टीचर दी या नॉन टीचिंग बंदे दी किसी सेलरी कोई कटी जाओगी इस तोलावा एक सवाल होनी अनलाइन मेरे को ले उर्वी जी ने पेज़िया है जिदेच कि टीचर जी सेलरी पे नहीं किते हैं जारी है मैं होनी यह गल्दा सवाल जवाब दे के चुके हैं थोड़े को ले डीचर दे नंबर मेरे फेस्बुक दे उपर आ जाने होनी इमेल थोड़े को आ जाना है मेरे को तुसी बहुत सारे ने इमेल लिखिया से किया उना दे उपर आय वाल्री कंवेड़े तो माइ नोडल ओफिसर एंटो माइडियो अक्षन इस बिंग इनिशेटेटेंगेंस दोस स्कूल्स दोस वा दूइंग दोइंग दिस थोड़े विश्वास दवाना चाहना है थोड़े कोई प्रॉब्लम होवे तुसी आपड़े नाम तो मेरे मेल लिखो यॉर बच्चानों हथ जोड़के बेंती करना चौन ने जड़ियां ओनलाइन क्लासिज थोड़े फैदेवास्ते इस अड़े पविख वास्ते बहुत सारे बच्चाने एक्जैम्स नहीं होए एना खुशी मनाओ कि एक्जैम्स नहीं होए अगली क्लास पहुंचके अपां अगर सब्सक्राइब बारवीच पढ़ाई नंबर का मौन गे दसमी दे अठमी नौ मीच काटा जड़के फरक नहीं पेंदा पर जे आपकोई कोर्स पिश्लियां कलासा जो पुल्ले होगा या नहीं पढ़े हुगा तब बारवीच जाके भी पढ़ाई आं दियो नहीं तो इसकार सब्सक्राइब बारवा इस तो बाद एक किरण जी ने में पेज़े है कि वकेशन दी फीज देनी है कि नहीं इस तरह पिश्ले सालना चुंदा सी या उसे तरीक किना इस यह वाली गल होगी क्योंकि असी फीर एक्रेश्टे में बहुत जादा तबदीलियां अपने पदरते नहीं कर सकते करें यहां को सवाल मेरी बास्ते मुश्किल है और मैं पर लेकि किसे सवाल ना कोई परवा कर दिलों कि आपने अपने आपनों और घर गये और मी ःतने हैं barr ऑफेचंटं दौनद नी मदद सकर एंवी जोगानी कोशिष करदे लोगार है like time इसे कोशिषेख मेरी 11 वजे, उसे मज़ों करां किा उबडका तो दॉधु वजे करें मेशा कोशिश है कि I should try and finish my work and try and finish up my work for your best मैं उन सारे नो हाथ जोड के इक कोई बेंती करना चाहना है अपील करना चाहना है करोना दी महामारी नो देख दे हुए करोना दी इस पैंडेमिक situation देख दे हुए we will all stand by each other we will all stand by each other means we we will all stand by the government order and I am quite sure that you will support me you will support the government you will support my chief minister captain marinder singh ji whose vision whose thought process has been widely appreciated across the globe and I am quite sure that you are going to you support us in these unprecedented times you will support by us stand by us or मैंनों पुरा विश्वास है कि तुसी सारे इस गाल दे विच मेरा साथ दे होगे और मैं ज्यादा कुछ तुस्याल तुसी cooperate करना है पेरेंट से तुसी सहयोग ते विच तुसी हमेशा पेरेंट्स थी गालनों मनन इन है इजट करनी है जड़ो कोई पेरेंट्स केंवार अपा वड्डे हो जाने है ते शाने हैं कि पेरेंट्स सडे पेरेंट्स चंगी गालने का थे आप उन यह अन अपने प्रफ मांच रखांगे अपने पेरेंट्स थी काल नूं मन दें रहांगे वह राहर सिचुएशन जो बाहर वास्ते हमेशा पैरांदे पार सबस्क्राइब भाश्ते खड़े रहें चाहे जहाए जीए मर्जी सिचुएशन होब इतर टीचर दी गाले नॉन टीचर स्टाफ दी गाले मैं सव्क यह रह थांग अधर कोपरेट विच अधर इसे नू कोई तक्लीफ यह मेरे नोडल ऑफिससे ऑफेसे ऑपलिक डुमें दीच आरे हैं थाँड है तो ना दे उपर करो तुसी तुसी ओस इमेल लों सी सी मेंनू भी करना चानने हो तो मेंनू भी करो जे तो लगे की प्रॉब्लम है और थोड़े कोई भी गाल है तो तुसी मेरे एमेल आइडी दे पेर सा दे हो मेंनू फोन कर सा दे हो कोई शुड़ी है I am always available for you मेरा एक कोई थ अचले नाद Ambassadors of Hope दे विच पार्टी स्पेट कीता है इकल मैं थोनू बच्चों कहना चौना है थोड़े सारे आंदी पार्टी सिपेशन करके थोड़े पेरेंट्स दे सहयोग करके थोड़े टीचर्स दे थोड़े मैनेजमेंट्स दे थोड़े प्रिंसिपल्स दी दे सारे सिख्या विपाग दे साड़े में टीचर्स है बांते ऑफिसर्स दे मेंबर से बाना दे सेहुक्ट करके अपां Ambassadors of Hope दू वर्ल्ड रिकॉर्ड़ा खिताब दुआ सके हैं तो तुसी पंजाब नू प्राउड फिल कराया है और मैंनू पता है तुसी उस रिजर्ट् है थी पहला कि पच्वञजग हजार वीडियोज में ते मेरी टीम देख चुके और बाकी दे रहेगे पंजाब वीडियो रहेगे ते पांसा दिन दा वक्त रहेगा मैं तुन क्यासी चबी तरीक तो लेकर ती तरीक दे विच विच मैं रिजर्ट्स अनांस कराँगा और मैं तांकि आसी सारे बच्चानों सनमान कर सकीए और इस तो लावा मैं इंगाल होर्त होनूं सारे बच्चानों कहना चौना है क्योंकि एनिया प्यारियां वीडियोज है एनिया सोनिया वीडियोज है मैं पहला कोई कॉंसलेion पॉनसलेशन प्राइज हों सारे बच्चानों कोईसलेशनब्राइज पराइज भागंगे वह देते जानगे इस तो लावा मैं कॉंसुलेशन प्राइजेज नूं सौत वदा के एक हजार कॉंसुलेशन प्राइज आज मैं अनौंस कर रहे हैं क्योंकि इन्ने सोने चंगे वीडियोज हैं मेरा जी नी करदा हर बच्चा मैंनों अनादा कि मेरा अपना बच्च और मैंनो आजिए केंपेंज चलांदे रहांगे बच्चे आन्दी टेलेंट बार आंदी रहें बच्चे बार आके मजबूती ना कर दे रहें और मैंनू पूरा प्रमात्मानों कि बच्चानों सुख शांती रखें गौडड ब्लेस्यू स्टे से ब्लेस्ट सास्ट्रीकाल रबश्का जाए हन्द जाए पारद